नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस video में बात करेंगे trypsin bromelain and rutoside trihydrate tablet के बारे में, जो कि मेडिकल स्टोर पे कई पॉपुलर ब्रांड नेम से बिकती है। तो डिस्कस करेंगे कि ये टैबलेट क्या है, कितने रुपए की मिल जाती है, किस नेम से मिल जाती है। साथ ही साथ बात करेंगे ये कैसे काम करती है, किस किस कंडीशन में आपको उपयोग करना है, इसको कितना क्या डोज लेना है और इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं। यानी कि भाई कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस video में मिलने वाली है, तो video को कंप्लीट देखते रहें। सबसे पहले आपको बताते हैं कि भाई ये जो trypsin bromelain and rutoside trihydrate tablet है, मेडिकल स्टोर पे किन नेमों से मिल जाती है। तो कई सारे पॉपुलर ब्रांड नेम हैं दोस्तों। ये दो अलग अलग स्ट्रेंथ में टैबलेट अवेलेबल है। पहली अगर हम बात करें तो enzoheal tablet के नाम से आती है, जिसमें bromelain 90 मिलीग्राम होता है, trypsin 48 मिलीग्राम होता है, rutoside 100 मिलीग्राम होता है। तीन सौ इकहत्तर रुपए की 15 टैबलेट की स्ट्रिप आती है, मिल जाती है। इसकी जगह पे दोस्तों डबल स्ट्रेंथ में भी ये टैबलेट अवेलेबल है, जैसे कि enzoheal tablet, enzoheal forte tablet के नाम से आती है। इंजोहील फोर्ट जो टैबलेट है, इसमें दोस्तों जो इसकी क्वांटिटी है यानी कि मेडिसिन की स्ट्रेंथ है वो डबल हो जाती है। इस नेम से अगर ये टैबलेट नहीं मिलती है तो आप इसे zymoflam tablet के नाम से खरीद सकते हैं, जो कि मेडिकल स्टोर पे दो सौ पच्चीस रुपए की टेन टैबलेट आती है। अगर डबल स्ट्रेंथ में खरीदना है यानी कि ज्यादा पावर की खरीदना है तो आप जो है जाइमोफ्लैम फोर्ट टैबलेट के नाम से आती है वो बाई कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई ये टैबलेट आपके शरीर में कैसे क्या कुछ काम करती है। तो दोस्तों इसमें जो trypsin और bromelain पड़ा हुआ है, ये दोनों एंजाइम्स हैं। ये क्या करते हैं, जहां पे भी आपके दर्द है, सूजन है, वहां के क्षेत्र में ब्लड का फ्लो यानी कि खून का प्रवाह बढ़ाने का काम करते हैं दोनों, जिससे क्या होता है कि भाई वहां की दर्द और सूजन कम होती है। अगर हम बात करें rutoside की, तो दोस्तों ये क्या है, ये बेसिकली एक एंटीऑक्सीडेंट है। दोस्तों अब आपको बताते हैं कि भाई इस टैबलेट के यूजेस क्या-क्या हैं, आखिरकार इस टैबलेट को किस-किस कंडीशन में उपयोग करना है। तो दोस्तों इस टैबलेट को अगर आपके शरीर में कहीं पर भी जो है बाहरी दर्द हो रहा है, सूजन है, स्वेलिंग है, तो उस कंडीशन में ये टैबलेट डॉक्टर वहां पर देते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें तो कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि भाई जो है अगर आपके सूजन और दर्द की समस्या ट्रॉमा की वजह से हुआ है, सर्जरी के बाद हुआ है, तो उस कंडीशन में ये टैबलेट वहां पर डॉक्टर देते हैं, काफी ज्यादा फायदेमंद है। साथ ही साथ दोस्तों आपके बोन और मसल्स से रिलेटेड किसी प्रकार का दर्द और सूजन है, तब भी ये टैबलेट वहां पर काफी ज्यादा फायदेमंद है। सबसे पहली जो कंडीशन है वो है ऑस्टियोआर्थराइटिस। ऑस्टियोआर्थराइटिस में क्या होता है, इसमें आपके हाथों और आपकी जो गर्दन है और आपकी जो पीठ है उसके निचले हिस्से में और घुटने और कूल्हे के जो जोड़ हैं वहां पे काफी ज्यादा दर्द होता है, तो उस कंडीशन में इस टैबलेट को दिया जाता है, काफी ज्यादा फायदेमंद है।
अगली जो कंडीशन है दोस्तों वह है रूमेटॉइड अर्थराइटिस, जिसको आप गठिया की बीमारी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, बेसिकली जोड़ों में बहुत ज्यादा दर्द होता है, जोड़ों में सूजन, जोड़ों में लालपन हो, लालपन होना, साथ ही जोड़ों में जकड़न होना, चलने उठने बैठने में काफी ज्यादा तकलीफ होती है, तो उस कंडीशन में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। अगली जो कंडीशन है दोस्तों वो है एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। अब इसमें क्या होता है, ये जो कंडीशन है इसमें जो है जो रीढ़ की हड्डी है और आपके जो बड़े जोड़ हैं उसको ये कंडीशन जो है प्रभावित करती है। इसमें क्या होता है, बहुत ज्यादा वहां पे सूजन आ जाती है, बहुत ज्यादा दर्द होता है। और दर्द अक्सर कब होगा, जब आप रात में आराम करेंगे, रेस्ट करेंगे तो दर्द ये चालू होता है, तब उस कंडीशन में इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों मान लीजिए कि आपके चोट लग जाती है और चोट के कारण आपके टिश्यू में या फिर आपके मांसपेशियों में, आपके बोन में कहीं पर भी जो है दर्द और सूजन की समस्या हो जाती है, ये चाहे लंबे समय से हो, चाहे जो है अभी चार ही पांच दिनों के अंदर हुआ हो, तब आप इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं, वहां पर भी काफी ज्यादा फायदेमंद है। साथ ही साथ दोस्तों ये टैबलेट जब आप लेते हैं तो अगर आपके दर्द और सूजन की समस्या है तो वो जल्दी से जल्दी ठीक होने में उसे मदद मिलती है। तो दोस्तों यही है भाई इस टैबलेट के उपयोग, जो कि आपने डिटेल में जाना। हो सकता है डॉक्टर आपको किसी दूसरी कंडीशन में भी इस टैबलेट को दें। अब बात करते हैं इस टैबलेट को लेना कैसे रहता है और इसका कितना क्या डोज चलता है। तो दोस्तों इस टैबलेट को आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद ले सकते हैं, जैसा कि आपका डॉक्टर बताता है। दोस्तों अब बात करें डोज के बारे में तो आपकी कंडीशन, उम्र, एज पे डिपेंड करता है कि भाई आपको जो है कितने स्ट्रेंथ वाली टैबलेट जो है चाहिए होती है, क्योंकि दो स्ट्रेंथ में, अलग-अलग स्ट्रेंथ में ये टैबलेट अवेलेबल है। दोस्तों बात करें तो जो enzoheal tablet है, एक टैबलेट दिन में दो बार जो है डॉक्टर लेने की सलाह ज्यादातर देते हैं। हो सकता है कि डॉक्टर इसको बदल भी सकते हैं आपकी कंडीशन के अनुसार। अब बात करते हैं कि भाई इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आ सकते हैं। तो साइड इफेक्ट भी हैं, जैसे कि आपको मतली उल्टी की शिकायत होना, डायरिया की समस्या हो जाना यानी कि पेट खराब होना, शरीर पे रैशेस वगैरह देखने को मिलना, या फिर आपके माउथ सोर की प्रॉब्लम हो जाना, और आपके जो है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल यानी कि पेट से जुड़ी जो है समस्याएं उत्पन्न होना, ये इसके कॉमन से साइड इफेक्ट हैं। कोई भी साइड इफेक्ट आपको दिखाई देता है तो इस टैबलेट को फर्दर उपयोग नहीं करना है, साथ ही साथ आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। अब दोस्तों आपको बताते हैं क्या कुछ सावधानियां रखनी है इस टैबलेट को लेते समय। तो जिन लोगों को इस दवाई से एलर्जी है वो लोग इसका उपयोग ना करें। जो महिलाएं प्रेग्नेंट या फिर जो महिलाएं बच्चों को दूध पिलाती हैं, अपने आप से वो टैबलेट उपयोग ना करें। उपयोग कर सकती हैं लेकिन हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इस टैबलेट का उपयोग करें। तो दोस्तों यही था आज का video trypsin bromelain and rutoside trihydrate tablet के ऊपर। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही भैया जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।